असेंबली उपचुनाव के नतीजे आने के बाद अब सूबे में शिक्षक स्नातक एमएलसी चुनाव की सरगर्मियां तेज हो गई हैं। इन पदों के लिए नामांकन प्रक्रिया चल रही है, जिस कारण अभी दावेदारों की तस्वीर स्पष्ट नहीं हो सकी है। हालांकि संभावित उम्मीदवार वोटरों से संपर्क कर उन्हें अपनी ओर रिझाने में जुट गए हैं। उधर सरकारी मशीनरी भी 1 दिसंबर को प्रस्तावित मतदान को पार्टियों की तैनाती कर उनकी रवानगी की तैयारियों में मशगूल है। उत्तर प्रदेश में 11 शिक्षक स्नातक विधान परिषद सदस्यों का कार्यकाल 6 मई 2020 को समाप्त हो गया था। नए छह पंचवर्षीय कार्यकाल के लिए चुनाव आयोग द्वारा चुनावी प्रक्रिया अपनाई जानी थी, पर मार्च में देश दुनिया में फैले कोरोना वायरस के चलते चुनाव आयोग को चुनावी प्रक्रिया बीच में रोकनी पड़ी। संक्रमण धीमा होने पर आयोग ने 5 नवंबर से यह प्रक्रिया शुरू कर दी है। ये 12 नवंबर तक चलेगी। इससे फाइनल उम्मीदवारों की तस्वीर साफ नहीं हो सकी है। एमएलसी शिक्षक स्नातक चुनाव का मतदान 1 दिसंबर को होगा। मतदान सुबह 8 बजे शुरू होकर शाम 5 बजे तक चलेगा। इसका परिणाम 3 दिसंबर को आएगा। अब एक नजर डाल लेते हैं स्नातक एमएलसी के संभावित दावेदारों पर। लखनऊ खंड से स्नातक एमएलसी कांति सिंह एक बार फिर चुनावी समर में हैं। इसके अलावा भाजपा ने अवनीश कुमार सिंह व सपा ने राम सिंह राणा, कांग्रेस ने ब्रजेश सिंह को चुनाव मैदान में उतारा है। इनके अलावा विजय प्रताप सिंह, हरीश कुमार शुक्ला, एजाज नकवी, मोहम्मद रिजवान, अजय कुमार श्रीवास्तव, बी के शुक्ला आदि उम्मीदवार हैं। अब एक नजर शिक्षक एमएलसी के संभावित दावेदारों पर भी डाल लेते हैं। शिक्षक एमएलसी उमेश द्विवेदी एक बार फिर अपनी किस्मत की आजमाइश कर रहे हैं। उमेश बीजेपी के टिकट से इस बार मैदान में हैं। पांडे गुट के शाह आलम, चंदेल गुट के महेंद्र नाथ राय, शर्मा गुट से आरपी मिश्रा, सपा से उमाशंकर व चंदेल गुट के बागी प्रत्याशी सोहनलाल वर्मा शामिल हैं। शिक्षक स्नातक चुनाव के लिए जिले में 30 मतदान केंद्र व सड़सठ बूथ बनाए गए हैं। निर्वाचन विभाग के मुताबिक लखनऊ खंड स्नातक चुनाव के लिए यहां पर 16 मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जबकि 50 बूथ बनाए गए हैं। इनमें 17 मुख्य व 33 सहायक बूथ शामिल हैं। इसी प्रकार शिक्षक चुनाव में जिले में 14 मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जबकि 17 बूथ बनाए गए हैं। सभी बूथ मुख्य श्रेणी में रखे गए हैं। लखनऊ खंड स्नातक और शिक्षक एमएलसी चुनाव में जिले के बयालीस हजार तीन सौ अड़सठ मतदाता वोट डालेंगे। निर्वाचन विभाग के आंकड़ों के मुताबिक लखनऊ खंड स्नातक एमएलसी में ग्रेजुएट मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। ऐसे में पूरे जिले में इनकी संख्या उनतालीस हजार सात सौ अठहत्तर है। इसी प्रकार शिक्षक एमएलसी चुनाव में 2600 शिक्षक मतदाता हैं। ये सभी अपने मताधिकार का प्रयोग कर विधान परिषद के लिए अपना नुमाइंदा चुनेंगे। अब एक नजर डाल लेते हैं कौन दे सकता है वोट पर। शिक्षक एमएलसी वोटर कार्ड होते हुए भी हर कोई इसमें वोट नहीं डाल सकता। वोट डालने के लिए शिक्षक होना भी काफी नहीं है। एमएलसी के चुनाव के लिए हाई स्कूल और उसके ऊपर पढ़ाने वाले टीचर्स वोट डाल सकते हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें एमएलसी चुनाव में वोटर बनना होता है। माध्यमिक विद्यालय, public school, college, engineering college, medical college, polytechnic college, central school और अन्य स्कूलों के टीचर्स वोट डाल सकते हैं। इसके अलावा मान्यता प्राप्त प्राइवेट स्कूलों के टीचर्स को भी वोटिंग राइट होते हैं। इन्हें जिला विद्यालय निरीक्षक से साइन कराने होते हैं। अगर जिला विद्यालय निरीक्षक लिखकर दे दें कि फला व्यक्ति टीचर है तो वो वोटर लिस्ट में नाम डलवा सकते हैं। अब एक नज़र स्नातक एमएलसी पद पर भी डाल लेते हैं। उत्तर प्रदेश विधान परिषद में ग्रेजुएशन कोटे की आठ सीटें हैं। इनमें भी वही लोग वोट डालते हैं जिन्होंने कम से कम ग्रेजुएशन की पढ़ाई की हो। ग्रेजुएशन किए तीन साल हो गया हो, वो वोटर लिस्ट में नाम आने के बाद वोट डाल सकते हैं। एमएलसी को चुनने वाले और एमएलसी के उम्मीदवार ग्रेजुएट होने चाहिए।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.